हालो नमस्ति मैं हूँ आशी और एक बाब फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल आशे टिप्स में थमनेल से पता चल गया होगा हाथ में कुछ नहीं है एक साधरन सा पानी है वो भी करम है तो वीडियो बहुत ज्यादा सिंपल और इंजी होने वाली है इस्पेशली आप लोगों के लिए काम की एक वीडियो है तो यह उन लोगों के लिए वीडियो है आज की जिन लोगों को अपनी में मौर्निंग वेट लॉस दिंग्या अधर कोई भी ड्रिंक बनाने में आलस आत है तो हमें ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए हमें चाहिए एक सिंपल से इजी ड्रिंग जो की हमारे बनाने में आसान हो और हमारे वजल के साथ हमारी बोड़ी में अधर सरी लिके से हमें फायता दे 25 thực लोगों आज का जो वीडियो है वह आप सभी के लिए काम होने वाला हम बात करेंगे स inject को बात करेंगे को लिए आज के वीडियों करेंगे हम क्रिक्राम कुछा है काम की होने वाली है, यह जो जो गरम एक्चुली हम बात करें अगर तो कुछ जो लोग होते हैं उनका जो है मेटाबॉल्जम बहुत ज्यादा फास्ट होता है और कुछ का कम होता है जिनका फास्ट होता है उनकी बॉड़ी में अक्सर देखा जाता है कि वो बहुत ज्यादा खाते हैं बहुत ज्यादा खाते हैं ल तो अगरसवे अगर हम देखें जिनका नोल सिह द्वक तो उनके साथ यह होता है कि वह कम खा ले लेकिन और उनके साथ यह ऑता है कि अपकande किली फटर जया घ्लानी लेट तो किषक्ठ जाएँ झो कि इसको फाट्श करदे, अब हार्मॉन के इनबैलन्स की वजये से भी, तो भी हमारी बॉडि में मोटापा बढ़ता है, फैत बढ़ता है, वसा बढ़ता है, जिसकी वजये से जगे-जगे ऑडी में फैत इखता होगने लग जाता है, बाल झाने लग जाते है, स्किन जो है धीरे-धीरे से डल हो जाती है तो अब इन सभी के लिए एक अकेला उपाई मेरी नज़र में तो सिर्फ और सिर्फ एक गरम पानी है जो हम एजीली बना सकते हैं और हमारी बोडी में जो भी प्रॉब्लम्स चलती है उन्हें सॉल्व भी कर सकते हैं अक्सर देखा जाता है PCOD, PCOS या फिर thyroid की वज़े से भी especially ओरतों में बहुत जादा मोटापा देखा जाता है तो इस सभी का एक उपाई ही हो सकता है गरम पानी गरम पानी को हम किस तरह से पीएंगे किस ट्राइंग पीएंगे कितनी बार पीएंगे कि गरम पानी सिर्फ और सिर्फ गरम प वो से इसने पहलं से पीएंगे कितनी अचियू पाई गरम पानी कितनी टाइम बार आ पीएंगे वhou सब्ह इसके पाइदे होते हम वहम आज Kita में जानने वाले हैं, तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो आगर वीडियो से लगेघ गेए तो वीडियो को एक लाइक देर इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि गरम पानी को हम कितना गरम पीएंगे गरम पानी हम एक बरतन में एक्चुली जब हम पानी पीएंगे तब हम इसे गरम करेंगे ठीक अगर हम घर पे हैं तो हम ये कर सकते हैं लेकिन अब कहीं हम बाहर जा रहे हैं तो तो वहाँ पर हम गरम पानी, गरम पानी की बोटल अपने साथ रखिए, भर कर रखिए और उसे ही आप पिए, तो यह हो गया कि हम भार किस तरह से पिएंगे, कितना गरम पिएंगे, पानी हम गरम, तो गरम पानी आपको पीना है, चाय जितना गरम पानी, मुश्किल नहीं होत तो वो स्टार्टिंग में जब आप कुछ भी नया करते हैं तो आपको ऐसा फील होता है लेकिन धीरे धीरे आपको यह आदत लग जाएगी इसकी और आपको ऐसा कुछ भी नहीं होगा तो उपकिया नहीं लगती है अकसर हम देखते हैं लोगों को जब लोग नए-ने स्टार् पानी ठीक है कितनी बार पीना और किस तरह से पीना है आप यह जानते हैं तो आप सुबह उत्ते ही चाइज इतना करम पानी पीएगे उठते ही बिना ब्रश किये पानी पिया उसके आदे घंटे बाद तक आपको कुछ नहीं खाना है उसके बाद आप खा सकते हैं खा लीजिए healthy या फ्रूट्स का सकते हैं या दूद्ध पी सकते हैं लेकिन आपको चाय जो है उठते ही नहीं पीनी है गरम पानी इस तरह से हमें उठते ही पीना है उसके बाद आप गरश वगेरा कर सकते हैं उसके बाद हमें पानी पीना है लगभग आप जब एक ग्लास गरम पानी आपको पी लेना है इसके बाद आपने लंच किया तो लंच के भी आधे हुंटे बाद आप चाय जितना गरम पानी पीएंगे ठीक है उसके बाद आपको जो इवनिंग का टाइम होता है जब आप कोई हलका फुलका स्नैक खाते हैं तो उसके बाद भी आप उसके आधे घंटे बाद आप पियेंगे गरम पानी रात को डिनर करेंगे उसके भी आधे घंटे बाद आप पियेंगे गरम पानी चीक है डिनर आपका 7 बजे तक हो जाना चाहिए उसके आधे घंटे बाद आप पानी पिलेंगे और अब इसके बाद आप तहल आपको थ जाएं भी गरम पानी पी कर आप सोएंगे, इस से क्या होगा, गरम पानी को, कोई भी जब हम खाना खाएंगे, उसके बाद, अगर हम गरम पानी पीएंगे, तो जिनका metabolism बहुत चाहएं लो है, फास्ट नहीं है, उन लोगों का metabolism फास्ट होता है, हम जो भी unhealthy तो जो गरम पानी है उसके हमारी पानी में उसका फैट होचा होता है उसी वह ढ़ीं भर्टी भर्टा ़ता है। यानि गरम पानी सब्टी हम यहां हरा ने लगता है मतलग似 हमारी भरटी में गंदगी खटी है। गंदगी खटी नहीं होगी, गंदगी में हम फैट को भी बोल सकते हैं, तो जो भी गंदगी है वो हमारे शरीर से बहार निकल जाएगी, हमारा जो पेठ है वो साफ होने लगेगा, धीरे धीरे जब आप इसे continue रखेंगे, तो आपका जो in-digestion का problem है, यानि आपका खाना अगर पचता नहीं है, तो वो भी पचना शुरू हो जाएगा, तो इस तरह से हम जब भी कुछ खाएंगे, उसके आदि गंटे बाल हमें चाय जितना गरम पानी पीना है, और वो पीना किस तरह से हैं, हमें कांच की इस तरह की ग्लास में हमें लेना है, और सिप सिप करके उसे पी जादा आप पी सकते हैं लेकिन कम से कम आपको च्या र ताइब याणि पाँच ताइबंश तो कम से कम दिन में आपको गरम पानी पीना ही गया हिए। इसके क्या-क्या फाइदे होते हैं तो छोटे चोटे और बड़े से बड़े फाइदे में हम देखें, तो सबसे बड़ा फाइदा PCOD, PCOS या जिन लोगों के थाइरोइड है, तो हार्मोन्स इंबैलेंस की वज़े से ये सारी प्रॉब्रम्स होती है, तो ये प्रॉब्रम्स आपकी सॉल्व होने लगती है, आपके जो अगर स्किल मौश्चर देगास, अगर आपके पीरियड्स टाइम पे नहीं आते, तो आपके पीरियड्स टाइं पे आने लगेंगे, तो अगर नहीं रगुलर हो जाएंगे, अगर चेहरे में बहुत सब्ढ़ा पिमपल्स है, तो वह भी चले जाएंगे, टीनेजर्स को तो ये प पीना चाहिए और आप पैरेंस हैं मदर है जो मुझे देख रही है तो आप अपने बच्चों को बच्पन से ही उत्ते ही गरम पानी पीने की आदत बच्पन से ही डाले क्योंकि यह उनके जो ग्रोथ है ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर उनकी बॉ कशिण रिंबु पाणी के अधर ज़रूर डाले आपके लिए और जु गरम पानी है वह बडी में फगलाने लगता है धीने अगर आपड़ी में की से हीज़ echo होता है तो मृनिंग के टाइम जब आप गरम पानी ठीएंगे तो मॉर्ni स्फॉत दिन जब आप निभू नहीं डालेंगे आप सिर्फ मॉर्णिंग में जो पानी पिएंगे गरम उसमें ही में है आप निभू का इस्तेमाल कीजिए अगर आपको निभूसुट होता शी तो कोई बात नहीं, आपने वो मद डाली, आप से गरम पानी पीजिए, विसल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेंगे, और अधर आपकी health problems है, उनमें तो आपको फाइदा दल दिन के अंदर ही मिलने लगेगा, आपका जो चेहरा है, वो automatically glow करने लगेगा, क्योंकि आपके जो body से सारी गंदगी जो है, वो साफ हो चुकी होगे, आपके skin बहुत जादा glowing लगने लगेगे, अगर आप इस आदत को अपने routine में शामिल कर लेते हैं, तो आप उम्र से पहले बड़े नहीं होगे, मतलब कि आपकी age जो है कभी बढ़ेगी नहीं, तो इस तरह से आप गरम पानी कर सकते हैं, अपने metabolism को हाई कर सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके body में कभी fat इखटा नहीं होगा, और जो fat इखटा हो भी गया है, वो धीरे-धीरे से पिकलने लगेगा, और निकलने लगेगा, इसके साथ आप कुछ हलकी फुलकी exercises के लिए मेरे आसान स videos देख सकते हैं, क्योंकि मैं आपको बताती हूं, बहुत ही आसान, easy exercises जो कोई भी कर सकता है, तो इस तरह से आज का जो video था, वो बहुत जादा easy था, इसमें ऐसा कुछ special नहीं था, लेकिन काम का video था, तो इसे जादा से जादा share करो अपनी family members, अपनी friends, अपने relatives के साथ, त पाएं और उन्हें भी उसका फाइदा मिल पाएं, तो आज के लिए सिफ इतना ही video, अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और कमेंट में मुझे जरूर बताना, चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना, और अगले video के लिए notification के लिए बैल आइकन को जरूर दबा देना, मिलते हैं नए video पे आपके ही topic के साथ, बाबाए!